शुषान की जगा लिना चाते है शाहिर पवित्रो रिस्तर 2 की आक्टर शाहिन ने अब इसको पर बात किया है कुछ दिन पहली पवित्रो रिस्तर 2 का शुटिंग शुरू हुआ है पहला सीजन में शुषान सिंग राजपूत और अंकीता लोखंडी की यह केमिस्ट्री दा शुक को काफी फसान लुआ था और मुझे अभी भी आधे तब हर घर घर में यह सिरियल चलता था और उसके बाद तो अंकिता लोखंडे और सुषान सिंग राचिक भूत की पिछ में रिलेशन भी शुरू हा था और सुषान सिंग की मौतोंने के बाद सिरियल की प्रोड्यूस रिखता का पुरने इसका सेगेंड पार्ट रहाने के लिए सोचा और इस बाद अंकिता लोखंडे के साथ दिगाए देगा शाहिर शेर को लेकिन दोस्तों शुषान सिंग की जगा फिशाहिर को पसान नहीं कर रहा है दर्शुक जादा ता शुषान सिंग की फैन है जो लोग वो लोग तो मानी नहीं रहे और इसलिए शाहिर के उपर भी कुछ बुरा आरोब भी लगा रहा है काफी टाइम से शुषान और अंकिता को फिर से ले आना तो पॉसिवेल नहीं है तो इसलिए इस केमिस्ट्री को दर्शुक को पसान करना ही होगा लेकिन सेरील शुरू होते होते ही तो बहुत बड़ी अक प्रॉलम में खास गया है शाहिर को पता था कि जब भी वो सेरीयल में काम करेगा तब शुषान सींग के साथ काम प्यार ज़रूर होगा और शाहिर को भी बता था कि शुषान की जैसे परफॉर्मिंस भी नहीं दे पाएगा और यह सारे चीज़े लेके शाहिर ने बात किया है शाहिर ने लिखा जब मुझे पहली बार प्रस्तब मिला तो मैंने सहमात नहीं था मुझे लगा था शुषान की जैसे गिरदार मुझे नहीं हो पाएगा मैं वापस चला गया था फिर मैंने सुचा जहां तक मैं शुषान को जानता हूँ वो किसी भी चीज़ को सिकर कर लेते हैं और यह मेरे लिए एक चैलिंज है मैं मेरी तरह से करेक्टर को डेवलाफ करूंगा शाहिन ने आगे बता तो यह भी कहा कि यह सीजन शुषान को सरद्धान जुली देने के लिए बनाए जा रहा है टिम के हार सादे से सुषान को सम्मन करता था और यह आज भी पर करा रहे मैंनो और भी बताया शुषान तुम हमेशे इंसान रहोगे कुछ भी नहीं बतलेगा मैं अभिनाई में अतना अच्छा नहीं हूँ जो आप था का मतलब बे दोस्तों उनका जगा नहीं लेना चाते है शाहिर ने और ना लेने का इरादा भी है पवितर इस तेक टाइम था जब बहुत फेमास एक सीरियल था लीड अक्टर था अंकीता लोकंडे और शुषान सिंग राजपूत कैरेक्टर का नाम था मानवर और चना 2012 में शुषान सिंग इसी सीरियल से बहान निकल गया था सिनेमा में काम करने के लिए लेकिन न्यू सीजन में शिकर और अंकीता की यह केमिस्ट्री तर्शुक को क्या पसंद आएगा वही देखना बाकी है यह सीरियल टीवी के साथ साथ और बाला जी स्ट्रिमिंग प्लाटफर्म में भी दिखाए जाएगा